तो आज के फॉंडेशन कोर्स के बारे में थोड़ा मैं इंट्रडेक्शन करो अपके लिए तो फॉंडेशन कोर्स ऐसा होता है यह 9th class 10th और 1st POC वाले बहुत बेनफिशल होता है कि वो 9th class 10th class और 1st POC का जितना syllabus होता है content एकटा करके उसके बारे में explain किया जाता है उसको बोले आता है foundation course इसी बच्चा क्या होता है अपना confidence level बढ़ा सकता है और अपना होसले बढ़ सकते हैं तो उनके भी जो भी कभी हो रही है वो भी पूरी हो जाती इस foundation course से foundation course major role play कर रहा है continuity exam कि students के नर्वनेस में दूर कर सकता है और उनके जितना stress हो रहा है mind वो भी खतम हो जाता तो foundation course के बारे मैं थोड़ा एक-दो मिनिट के लिए मैं आपके सामें प्रेश करना तो student foundation course में यह होता है कि biology, physics, chemistry और mass पूरे चारो subject होते है तो इसमें content होता है 9th class का 10th का और FUC का सब mix करके हम आपको पढ़ा दे यह कटा करके Excel बसमें आपको पढ़ा दे तो इसमें क्या है 100% information उस topic के बारे माँ को मिल जाता है तो आपको कहीं भी भी complete exam में जचकना पड़ेगा और उसके बारे में tension नहीं रहता है पूरा आपो जैसा के आप complete exam के जैसे multiple choice questions आते हैं वो आप आसानी से कर सकते हैं तो इसलिए हमें आपके सामें foundation course से वीडियो के जरे आप तक पहुंचा रहे हैं तो यह foundation course में beneficial क्या है एक आपका जो subject में जो content weak हो गया उसको आप strong कर ले सकते हैं ठीक है दूसरी बात यह है के complete exam में कैसे टाप के questions यहां पे आते हैं आपको नहीं मालूम है तो वो भी यहां पे इसमें foundation course में मालूम किया जा रहा है नेक्स्ट और एक है के benefit सबसे बड़ा beneficial क्या है के time management time management कैसा करना है क्या है इसमें भी पढ़ाते वोगत हम जो topic का content है उसको आपके सामें पेश करेंगे और elaborated explain करते होगा तो ज्यादा time ले लेता है बहुत कम रहता है वहां पर understand कैसा करना है यह भी आपको आपके सामें पेश करेंगे तो student यह तीनों के foundation course में दिया जाता है और main चीज़ यह है के CDF का होता है concept definition और आज के topic में concept और definition और फार्मला थीनों भी आपके सामें explain करोगा तो आज का हमारा CDF प्रोग्रम में नीट जो crash course है नीट का crash course है उसमें CDF प्रोग्राम में implement किया जगा है CDF का फुल फार्मा आप तो मैंने बता चुका हूं तो CDF में हम concept क्या होता है definition क्या होता है फार्मला क्या होता है इसको कैसा हम प्रोग्राम में लेके जाएगी या प्रोग्राम और crash course में कैसे implement करना है वह आपको यहां से continue classes में जाए होगा तो आज का physics में content है हमारा हो है current electricity current electricity में दिखिए current electricity में आपको जन्रल है SSC SSLC student जो भी अपेर हो रहे है यह chapter आपके लिए syllabus में है तो इसके बारे में थोड़ा आप मैं उसका discuss करेंगा तो यहां पी दिखिए कि student पहले है current current किसमे किसमे ट्राव करता कुलिए current किसमे किसमे ट्राव करता current इन ट्रावल इन solids liquid याशस next semiconductor semiconductor तो यहां पी दिखिए स्टेंट solid, liquids, gases, semiconductor में current कर्या ट्रावल गाता अब स्टेंट को मालूमें कोई भी iron rod है उसके अंदर current ट्रावल करता आप को मालूमें तो iron rod किसमे ट्रावता वो solid बात है पानी में current ट्रावल करता तो वो liquid है gases को भी current कर्या ट्रावल करता यह तो बहुत अजीब आते है तो उसके अंदर gas भरा होता है उसके अंदर भी light ट्रावल कर्या ट्रावल करता नेक्स्टर सेमिकंड़क्टर सेमिकंड़क्टर माले जितने mobile mobile है टीवी है रेडियोस है जितने electronic devices पूर्य होते है वो सेमिकंड़क्टर होते है ठीके तो student हम यह basic information है हर student को यह importance है तो अभी बताना चाहते है foundation course क्या होता है crash course क्या होता है आप बताता है जैसे आपके SLC में current का definition बताके छोड़ देते current का definition बताके छोड़ देते यह जितना भी मैंने यहां पे होड में लिखा हूं यह इसमें foundation course में आ रहे है अब हमारा प्रोग्रम में CDR concept definition अब इसके इसके पूरे जितने भी है इसके concept में बता दूगा और इसके definition भी बतना हूंगा इसने definition भी बताऊंगा और इसके जितने पारकेसे पारकेसे में लिखा दूगा तो इसमें क्या होता है आपने 100% education file किसके बारे में? you will be get 100% information about current based on the CDF program this is the major major program in wisdom they are conducting the CDF program last since 2 years 2 साल से आपने CDF program conduct कर रहे है CDF program में हर content में 100% information 100% information मिल गया है तो आपको कहीं पी भी concrete answer में कोई भी आपको दिक्कत नहीं होती आसान इसे answer कर सकते हैं तो आपकी ही जीत होगी तो यह भरोसा हम आपको दिला सकते हैं तो चलिए अब हम इसके current के बारे में थोड़ा सा डिसकस करेंगे पना आपको कर्णार चर्ण गेस्टोड़ कर्या थ। Current carriers का माना करता होदा है, अब को मालू अचे, the charged particles whose flows in a definite direction constitute the electric current and are called current carriers. यहने current carriers में हम जो current flow होते हैं उसके अंदब charges जो जो रहते हैं, उसको बोला जाते हैं, current carriers. Example number one, इसमें कितने four types रहते हैं, इसी बले बताता है, number one solid, वान के आपका solids, solids में क्या अतरशेंट, solids के अंदर current carriers साफो free electrons होते हैं, इन solid conductors, like metals, current carriers are free electrons, क्या है current carrier? कोने current currents में? free electrons होते हैं, free electrons, इसका अंदर solids, solids के एक्सर पूलते हैं, metals, all metals, all metals के अंदर current होते हैं, free electrons होते हैं, नेक्स्टो में आपको बढ़ा हैं, नेक्स्टो में क्या था, liquid, okay, in liquids, current carriers are positive ions and negative ions, liquid कतर कुन है, current carriers? current carriers कोन का नाथ इसकतर? positive ions, negative ions, positive ions होते हैं, दूसरा के negative ions होते हैं, तो positive ions, negative ions होते हैं, इसके अंदर current आपको नहीं होते हैं, तो लाई करते हैं, यह पूरे जो भी बता रहा हो, इसको पूरा क्या एक concept है, पूरा concept है, next तर्ड वान आपको, gases, तर्ड वान आपको क्या इस्टे आपको, gases, gases में दीखें, gases में, gases में क्या होता, current carriers, current carrier system आपको, gases में क्या होते हैं, कुर कुर होते हैं, positive ions, और free electron, free electron, यह आपको, gases में क्या होते हैं, next, last final one, semiconductor, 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 current carrier is के आपको, होते हैं, current carrier is के आपको, होते हैं, whole, electrons, whole और electrons, आप, solid तो दीखिए हैं, घर में, हमारे घर में, जो current ट्राउल करता है, वाहिर के अंदर, वो पुरा solid होता है, तो उसके अंदर, rods के रहते हैं, जो metals के रहते हैं, free electrons रहते हैं, उसके अंदर, free electrons रहते हैं, यह आपको, compulsories की knowledge वहना ज़रूरी नहीं है, तो यह है हमारा concept, मैं आपको आपको आल्रेडी बता चुका है, आपको foundation course, completely CDF program बेस पे चल रहा है, इसमें आपको 100% information मिलेंगा, जो भी छोटा content यह उसका 100% information आपके सामें रखी हैं, तो आज, यह current carriers के बार, solid के बारे बता दिया, दुसरी तरह से, इस तरह से liquids लीजे है, यह current carriers के होता है, positive ions और negative ions, आप भी देख सकते liquid, जैसे के हमारे घर में inverter होता है, inverter करते हमें क्या होता है, liquid पानी दाते है, liquid, तो कोसा होता आपको मालू है, पानी कोसा होता है, distil water हो सकता कभी कभी, अभी थोड़े battery होती है, बैटरी इस कंदर होता है, H2SO4 होता है, H+, SO4 मा minus, याने ZN plus के होता है, positive ions को represent करता है, H4 minus आपको negative ions को represent करता है, याने liquid करता है, हमेशे positive ions और negative ions दोनों भी वहुजूद होती है, तो इसी लिए इसके अंदर current ट्रावल करता है, दिखे सेट, और दिखिए, concept में, बहतरीन concept, okay, concept में most common, top most concept यह है, दिखिए, liquid में, जै चो pure water होता है, pure water के अंदर current कभी भी travel नहीं करता, यह बात याद आखने को prompted example कही बार पूछ चुका है, okay, pure water में current travel करता क्या, options यह है, yes, no, okay, maybe, may not be, none of the above, answer क्या है, no, pure water में कभी भी current travel से नहीं करता, pure water में current travel नहीं करता, result क्या है, इसके अंदर ions पूरे खतम हो जाकते, पूरे ions क्या हो जाकते, इसके अंदर खतम हो जाकते, तो इसलिए pure water में कभी भी current travel नहीं करता, okay, concept, एक कंपल से आपको याद रखने, आपके जहन में क्या होता मनो, water में current travel करता, लागा दो answer, yes, यह गलत है, आप नहीं पड yes, यह सही है, can electricity travel in pure water, no, okay, यह है questioning formation का, तो आप answer देते वक्त, pure water में current travel नहीं करता, लेके, ठीके, यह है answer, तो यह completely concept का concept है, pure water, ठीके, स्कें, तो next वाला दीखी, यहाँ पे दीखिए, नेक्स्ट आपके, gases, gases का अंदर क्या होता है, current travel करते हो, तो पासिटी, आई आइ, एलेक्ट्रांस भी, मेंटर करते हो, इसके अंदर, दोनों भी रहेंगा, तो ग्यास के अंदर, current travel कर सकता, कई एक्सापल, आपके घर में tubulate होता है, LED वाला नहीं है, LED वाला नहीं है, जो marble, mercury वाला ले आप होता है, तो उसके अंदर, ग्यास घरे होता है, आपके घर में दी करता है, यह बल्पो पूरा आउट होके, डैमेज हो गया, अब यह काप आने वाला नहीं है, तो आप लेज़ें, उसको फेकते वाद जैसा फुटिगा, तो उसके अंदर, ग्यास बाहर निकल गया, आप देख सकते हैं, तो उसके अंदर क्या रहता है, पासिटी आयान भी या उनों free electrons होते हैं, तो यह हमारा concept है, जैसा ऐसा कहीं example है, lamps के बारे में, देख सकते हैं, current carriers, नेक्स्ट आपको, semiconductor, current carriers, hole और electron, यह आके, p-injunction diode, zena diode, transistor, transistor, okay, हमारे जो mobile के अंदर जो भी रहते हैं, transistor, diodes, okay, capacitor, जितने भी होते हैं, electronic devices को, यह electronic devices के अंदर current travel करते हैं, वक्त तो कैसा रहता है, तो hole और electron दोनों combination रहता है, तो hole क्या करता पास्टी चार्ज लेता है, electron आके negativity चार्ज रहता है, बस इतना concept है, मैंने current के बारे में आपके सामें discuss किया हूँ, तो अब यह बताईए, हम जब current travel करते हैं, current electricity में current travel करते हो, तो हमको कितने tip के current होते हैं, हमार हमारा घर को आता है current pole से, current pole है बाहर खंबा से आता है, वो लाके matrix लगाता है, servicing वह होते हैं, भासी फिर हमारा घर को पूरा घर के building पूरा supply होता, जो AC current से, जो जो home applies है, वो operate करते हैं, वो पूरा AC current होता है, example number one, fan, fan घूम रहा है तो कौन से current घूमा रहा है, उसका AC current घू याने आपका AC, एर कुलर भी AC current से ही चलेगा, mixer, grinder, आपका motor, पानी का motor, next iron box, जितने ही होते हैं, पूरा AC current से चालू होते हैं, यह पूरा AC current से ही work होते हैं, but DC current से कौन से चलते हैं, example number one, DC current से चलने वाला, आपका mobile, charging होने के बाद, आप mobile use कर रहे है, वो चल रहा है, पूरा DC current से चलता, आपके घर में emergency light बुलके होता, जैसे उसको हमने क्या करते हैं, दिन तमाम उसको charging करते हैं, जैसे night time current से लियाता, उसको light switch on करते हैं, ठीके, switch on करने बद वो light जो बाहर आथा, वो पूरा DC current से आता, ठीके शट, तो DC current के हमारे जो devices के पूरा हो, कम है, ज्यादा पास नहीं, कम है, वो कम जैसे के emergency light, mobile charging, आपके घर में थोड़े cell आ हाती के, camera निकालने वाले cell सती उसको charging करके, फिर फोटो सो next खीचवाते हैं, तो ऐसे पूरे time, means less, less वाले example है DC के, maximum आपको ACC ही चलने वाले है, ठीके सट, तो आपका earphone है, mobile phone है, earphone के जैसे के Bluetooth है, उसको आपको वो भी किसी चलता है, वो DC सी चलता है, ठीके, तो ऐसे कई examples है, DC के और AC के, तो इसमें dangerous current कौन है, AC है या DC है, सबसे dangerous current कौन है बने तो AC है, ठीके, यह harmful है, अदमी की जान का खतरा हो सकता, क्या है, इनसान का जान का खतरा हो सकता, अगर AC current हमको जिसा में pass हो गया तो जान भी जा सकती है, DC current है, आप touch भी करिए, आपको कुछ भी नहीं होता, इसी कुछ harmful नहीं है, यह safe है, DC current, तो इन दोनों के बारे हमें थोड़ा discuss करें, तो AC में क्या होता है, frequency रहता है, DC current में frequency नहीं रहता है, ठीके, तो मैं अब AC और DC के दोनों के बारे में थोड़ा differences ब दिखेशनेट, alternate current, direct current, दोनों कुछ में difference बता है, alternate current क्या होता है, current आके ऐसा जाए, यह pass की half cycle होती है, यह negative half cycle है, इसमें magnitude direction, both are changes with expected time, यहां पे क्या होता है, does not change with expected time, magnitude is does not change with expected time, यह है DC current, के time है, ओके time है, वाके current, यह भी X axis में ले रहा हो, time, ठीके शट, यहां पे DC current क्या है, एक्तम constant रहता है, यह कभी भी चीन नहीं होता, तो इसको बला जाता है DC current, next आप, यह दोनों के बीच में, differences देखता हुए, दोनों के बीच में difference दिखेए, AC current और DC current, next आपको, AC current का frequency, okay, DC current का frequency कितना होता है, zero हो, कितना होता है, zero, बहुत important instrument, frequency 50 hertz का मना क्या होता है, एक second में, आइस से 50 cycle हो निकलते है, कितने seconds की बला जाता है, 50 cycle हो, किस में, AC में, what is the meaning of frequency is equal to, F is equal to 50 hertz, in one second, the AC can be emitted 50 cycle per second, 50 cycles per second, that's why it is a dangerous, it is a dangerous than DC, in DC, frequency is zero, frequency is a zero, यह बहुत important, एक concept का concept है, हर student को यह remembering point है, theoretical है, और इस में numerical और mathematical करते वक्त आपको, यहने questions, problem solve करते वाद इसका सहार आभी लेना पड़ेगा, इसका भी, waste पे आपको problem ही करना पड़ेगा, और इसके waste पे आपको problems करना पड़ेगा, एक second, टो आपको यह है, next symbol दिखिये, symbol AC का दिखिये, AC का symbol दिखिये आपको, यह है AC का, complex और भरस्की के वेव के shuttle में, यह वेव होता है, यह वेव के shuttle में दिखिये, तो DC करेंट का symbol दिखिये, यह symbol है, यह के symbol, DC करेंट के symbol है, symbol, एक राद symbol, AB symbol, वो भी symbol, AC का symbol है, और यह DC का symbol है, बस इस तीनों चीज़े से आपको, करेंट से, पॉइंट ऊट कीज़े, बस आपका, करेंट इस तीनों यह आपको, कम्प्लीटली समझ में आता के, हम को सा करेंट इसक अंदर, इस्तिमाल करें, कांपोनेंट के अंदर जा रहा है, अब चली है, डेफिनेशन ते तरफ आराहा हू, करेंट, करेंट को इसके है, दे रेट फुप अफे चार्जास, अक्रास, दखनन, okay what is the current the rate of the rate of flow of charges through any cross section it is called a current student, rate time physics it is very easy definition I will tell you some examples see upon t development t the rate of the rate of some examples okay velocity is equal to displacement upon time what is the rate of change of displacement the rate of change of displacement is called velocity this is velocity acceleration db upon db the rate of change of velocity is called acceleration so to this the rate of change of wave the rate of so that the rate of change startsinc law the rate of flow of charge across any cross section of the conductor, it is called a current. It is called a current. So, a current coordinate definition of what are we here. So, I is equal to DQ upon DT. So, what is the Q? Q is the represented charge. Q is the represented the charge. I is equal to Q upon T. I is equal to Q upon T. Q is equal to the flow of charge. या चार्ज हो सकते इसको टी बलेख डेश रेंड़ा टाइम है आई को यह है हमारा वारण है। कि KDA करेंट्लों होने के लिए शर्त क्या होना चाहिए जरूरी क्या है आप को यह जानी है आप मैं डिप्लेसिट कर दिया और आपका ओर्म में सीन कर दिया तो इसी तरह से आपकाwe الق Grade क्रैश कौर्स वालकी फोजिक्षमः क्यमिस्टी मैंस्क औरे इसी तरह से आपका कोर्स कंप्रीट करेंगे फांडेशन कोर्स तो यहां भी दिखेंगे स्टाइट आई इसी पर्ड़ क्यों अपॉल टी यह है हमार फार इसका SI उनिट क्या होता है SI उनिट क्या है क्या होता है Ampere अब सब्सक्राइब क्या है मैं अफ़िर againivenike रहाँ अगेन मैं किसमे लेके जाया रहाँ वो concept पे रेके जाया रहाँ यह क्या है वे conductor क्या है यह Conductor Conductor पने क्या रहता है Current Carriesxis Out Free Electrons यह नई भूलना हूं इंदर्फ, क्या रहता आपको Free Electrons यह कहने हैं फ्री एलेक्टांस फ्री एलेक्टांस दिखिए और कांसेट में एक दम डेप्ध कांसेट लेके जा रहा हूँ इतना डेप्ध में लेके जा रहा हूँ इतना डेप्ध में लेके जा रहा हूँ देखिए ऐक कणर्टर हे और बेटिव चार्ज होता है और इंक कांटर को थो एनड की बीच में वैंटड को करनेट करना है तो इस कौन से करेंट है यह डीसी करन्ड आइए को उसा connection है, DC current, positive terminal और negative terminal, तो यह negative terminal को यह end है न, यह end को हम बोलते हैं, यह end को बोले है, lower potential भोलते हैं, यह end को बोले है, lower potential, यह end को बोला जाता है, higher potential, higher potential, ठीक है शेंट, आप दिखेंगे, ठीक है, यह आके, throughout the direction of the current, low of the direction of the current, current of low of the direction, ठीक है, current flow हर रहा है, ठीक है, यह electrons है, जो अपो भी है, आपको दिखाए दे रहा है, यह electrons है, तो, conductor को बोले हैं, free electrons, इसके नाम के इसके नाम हो, इसके नाम युजिए, free electrons, free electrons, current carrier score is free electrons, conductor को बोले हैं, यह metal का, कोई माली जी, so, current flow होते वक्त, current flow होने क्लिए, शर्थ क्या है, शर्थ यह होना चेये, electron current को opposite direction में flow होना, यह first point, okay, electron is always close from lower potential to higher potential, electron is always close from lower potential to higher potential, but current is close from higher potential to lower potential, current हमेशा higher potential से lower potential को flow होनगा, okay, question, यह basic information यह basic content है, अब आगी दिखी, अगर मैं यह battery current नहीं किया इसको, conductor को, conductor के अंदर battery current नहीं किया, यह battery है, यह conductor को मैंने DC current नहीं किया, तो अब इसके अंदर free electron, प्रिट्र एक आगी और सेहाण फंदरbilir, यह अग सभनोर की-टर रागी किया, वातीछ यह किया दिगा एलकर राण दिख 雨 और सेख़्पोर्त नहीं किया आगी, तka है, आगी तिखर Kollege, अजगे जगी से यह किया, दि़ुआ आगी, आगी किया, अगीना, यह किया just, आपको इसके बेस पर ही हम क्या है कि पूरे जिंद में भी इसके अंदर समाया गया है, पूरे हम इसके बारे में डिसक्स कर रहा हूं तो इसके अंदर देखिये, डिसक्स कर देखिये, आपको, अगर एक conductor को मैंने potential difference अपले नहीं किया, यह ने without connecting the battery, without the connecting the battery, इसको, conductor को battery connect देखिये, तो what happened, the electrons in the conductor move in random motion, moves in a random motion, कोल से free electron random motion में flow होते, अगर conductor को मैंने potential difference यह ने battery connect किया, the electrons will be flows in a path, flows in a path, एक path वालो किया देखिये, यही path में follow हो रहे है, एक flow को path करेगा, so current also flow in a path, so this is the major information about that flow of the current in the conduct, conductor का अंदर का flow हने का current, ठीक है, ठीक है, तो अब दीके स्टेट, बहुत इंपर्टेंट मारे concept अब को बता जाए, current हांके स्टाइट का अंदर होता है, यह हांके scalar quantity होता है, क्या होता है, scalar quantity, और यह current का फार्मक है, I is equal to plus or minus any upon T, what is the E, E हांके charge of electron, E is equal to charge of electron, E is equal to charge of electron, इसकी value आपको क्या है इस्टेट, value आपको 1.68 to 10 to the power of minus 19, okay, column, 1.68 to 10 to the power of minus 19, column, okay, और N बोले क्या है, N बोले तो number of electron, number of electron flows in conductor, flows in conductor, flows in a conductor, what is the time, T, time taken to flow the electrons from one end to another end, यहां सी यहां तक flow होने के लिए, time कितना लग रहा है, यह इसके बारे में discuss कर सकते हैं, so, यह है को major formula है, तो आप इसके बारे में भी discuss करे हुआ है, इसके बारे में discuss क्या हूं, तो यह competitive सभी भी पूचा दिया, बस समस्ता हो कि आपके beneficial होगा यह आज का video, ओके स्टेंट, thank you for watching.